हेलो एवरीवन गाइस, इस वीडियो में हम +2 की बायोलॉजी से Sexual Reproduction in Flowering Plant chapter के Ncert एक्सरसाइज के question no.2 को अटेम्प्ट करेंगे 3 पार्ट्स में, ए, बी और सी में। चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये है इस क्वेश्चन का पार्ट नंबर ए। ठीक है, क्या है क्वेश्चन कि डिफरेंशिएट कीजिए बिटवीन microsporogenesis and megasporogenesis. क्या अंतर है microsporogenesis में और megasporogenesis में? आइए पहले समझ लेते हैं। देखो, microsporogenesis का मतलब है माइक्रोस्पोर का बनना, जो कि इनके नाम के अंदर ही है। देख लो, माइक्रोस्पोर, माइक्रोस्पोर का जेनेसिस बनना, उत्पन्न होना। ठीक है, megasporogenesis का मतलब है मेगास्पोर का बनना, सिंपल। ठीक है, अब ये माइक्रोस्पोर क्या है? माइक्रोस्पोर फ्लावर के अंदर मेल पार्ट को रिप्रेजेंट करता है, मेगास्पोर फ्लावर के अंदर फीमेल पावर पार्ट को रिप्रेजेंट करता है। या मैं कह सकता हूं ये मेल यूनिट है माइक्रोस्पोर, फीमेल यूनिट है मेगास्पोर। ठीक है, आइए इनमें डिफरेंस कर लेते हैं। पहला कि जो माइक्रोस्पोर है, microsporogenesis में माइक्रोस्पोर मदर सेल से बनते हैं। किससे बनते हैं अभी माइक्रोस्पोर? माइक्रोस्पोर मदर सेल से बनते हैं। ठीक है, मेगास्पोर की बात करें तो मेगास्पोर मेगास्पोर मदर सेल से बनेंगे। ठीक है, सेकंड पॉइंट, microsporogenesis माइक्रोस्पोरेंजियम में होती है। कहां होती है? माइक्रोस्पोरेंजियम में। अब मैं बात करूं माइक्रोस्पोरेंजियम कहां होती है भाई? देखो, माइक्रोस्पोरेंजियम होती है एंथर के अंदर। जनरली एक एंथर के अंदर 4 माइक्रोस्पोरेंजियम होती है। माइक्रोस्पोरेंजियम एक प्रकार से ये समझ लो घर होता है माइक्रोस्पोर का, और एक एंथर में 4 घर होते हैं जिन्हें हम माइक्रोस्पोरेंजियम कहते हैं। माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर माइक्रोस्पोर मदर सेल्स होती हैं। माइक्रोस्पोर मदर सेल से ही माइक्रोस्पोर बनते हैं। माइक्रोस्पोर मदर सेल से माइक्रोस्पोर का बनना कहलाता है microsporogenesis. अब एक माइक्रोस्पोर मदर सेल से 4 माइक्रोस्पोर बनते हैं माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर। ठीक है, ओके। सिंपली माइक्रोस्पोरेंजियम में microsporogenesis होगी। ठीक है, मेगास्पोरेंजियम में Megasporogenesis होगी, यानी मेगास्पोर कहां बनेगा? मेगास्पोरेंजियम में। अब ये मेगास्पोरेंजियम क्या है? एक प्रकार से मेगास्पोरेंजियम ओव्यूल को कहते हैं हम। किसको कहते हैं भाई? ओव्यूल को। इसमें यह सीन नहीं है कि चार घर होंगे, एक एंथर में चार माइक्रोस्पोरेंजियम होती है जनरली, पर एक ओव्यूल खुद ही मेगास्पोरेंजियम होता है, ठीक है, और ओव्यूल से फर्दर सीड बनता है, ध्यान रखना। ओके, नेक्स्ट, जब माइक्रोस्पोर बनते हैं माइक्रोस्पोर मदर सेल से, तो ध्यान रखना मियोसिस होता है। क्या होता है भाई? मियोसिस। ओके, जब मेगास्पोर बनते हैं मेगास्पोर मदर सेल से, तब भी मियोसिस होता है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। अब microspore cell, microspore mother cell में जब मियोसिस होता है तो ध्यान रखिएगा भाई चार माइक्रोस्पोर बनेंगे। कितने? चार। ऐसे ही चार क्या बनेंगे? मेगास्पोर। ओके, अब ये जो माइक्रोस्पोर, एक माइक्रोस्पोर मदर सेल से चार माइक्रोस्पोर बनते हैं, चारों के चारों माइक्रोस्पोर फंक्शनल होते हैं और बाद में ये माइक्रोस्पोर से पोलन ग्रेन बना लेते हैं, ठीक है। बट जो चार मेगास्पोर बनते हैं megasporogenesis में, एक मेगास्पोर मदर सेल से, ठीक है, इनमें से केवल एक ही मेगास्पोर एक्टिव या फंक्शनल रहता है, तीन मेगास्पोर डीजनरेट, खत्म हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। और जो एक मेगास्पोर फंक्शनल रहता है उसे हम कहते हैं एम्ब्रियोसैक। और यही एम्ब्रियोसैक बाद में angiosperm के अंदर जनरली सेवन सेल्ड एट न्यूक्लिएट होता है, सेवन सेल्ड एट न्यूक्लिएट होता है। ये खास खूबी है angiosperm के अंदर एम्ब्रियोसैक की, ठीक है। तो only one megaspore is functional and that functional megaspore will form embryo sac. That's why embryo sac formation is known as monosporic development. क्या कहलाती है? Monosporic development. साथ ही साथ नीट के एक एक, या मैं कह दूं एक एक नंबर के क्वेश्चन भी कवर हो रहे हैं। मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट कहते हैं किसको कहते हैं भाई? एम्ब्रियोसैक के बनने को। क्यों? क्योंकि ये केवल एक मेगास्पोर से ही बनता है, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं पांच नंबर में बोर्ड के अंदर, write a note on embryo sac. तो कंप्लीट प्रोसेस बतानी होती है जब तक इसके अंदर सात सेल और आठ न्यूक्लियस न हो जाए, ठीक है, ओके। माइक्रोस्पोर जितने भी बनेंगे माइक्रोस्पोर मदर सेल से, सारे के सारे क्या होंगे? Functional. All microspore are functional. क्या मतलब इस बात का कि जितने ही माइक्रोस्पोर बनेंगे ये सारे के सारे पोलन ग्रेन बनाएंगे, फिर माइक्रोस्पोर से फर्दर क्या बनता है, पोलन ग्रेन, सिंपल। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट ऑफ डिफरेंस क्या है भाई, टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट ऑफ माइक्रोस्पोर्स। देखो अब एक माइक्रोस्पोर मदर सेल से चार माइक्रोस्पोर बन रहे हैं ना, ठीक है, इनकी जो अरेंजमेंट होती है ना, एक माइक्रोस्पोर मदर सेल जब चार माइक्रोस्पोर बना रही है तो टेट्राहेड्रल होती है, मतलब तीन एक साइड कह सकता हूं मैं, एक ऊपर है, टेट्राहेड्रल शेप होती है, ऐसे समझ सकते हो आप। तीन नीचे हो गए, एक ही ऊपर हो जाए, एक उंगली है मान, ठीक है, तो टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट बनती है किसके अंदर, जनरली माइक्रोस्पोर्स जब मेगास्पोर से, सॉरी माइक्रोस्पोर मदर सेल से बनते हैं तो जो अरेंजमेंट रखते हैं that is tetrahedral arrangement, okay. और वहीं पे मेगास्पोर, जब एक मेगास्पोर मदर सेल से चार मेगास्पोर बनते हैं तो ये लीनियरली अरेंज होते हैं, ऐसे एक दो तीन चार, लीनियर अरेंजमेंट ऑफ मेगास्पोर्स, ठीक है। फिफ्थ पॉइंट गाइस ध्यान रखिएगा, large numbers of microspore mother cell are functional in microsporangium. इसमें भाई एक माइक्रोस्पोरेंजियम में large number of microspore mother cell होती है जो माइक्रोस्पोर्स बनाती हैं। इसका मतलब पोलन ग्रेन्स बहुत सारे बनेंगे, बहुत सारे, ठीक है, ओके। यहां पे खास बात बताऊंगा मैं, ध्यान रखिएगा। वहीं पे मैं बात करूं किसकी भाई, megasporogenesis में मेगास्पोर मदर सेल की, तो जनरली एक मेगास्पोरेंजियम में केवल एक ही मेगास्पोर मदर सेल एक्टिव या मैं कह सकता हूं फंक्शनल होती है, एक ही मेगास्पोर बनती है, सॉरी एक ही मेगास्पोर मदर सेल ही फंक्शनल बनती है, जिससे फर्दर चार मेगास्पोर बनते हैं, बस। तो generally a single megaspore mother cell is functional in a megasporangium, जिससे मेगास्पोर बने। अब यहां पे बात हम ह्यूमन रिप्रोडक्शन से लिंक कर देते हैं। देखो फीमेल के अंदर एक मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान जनरली एक ही ओवम रिलीज होता है, ठीक है, एक ही ओवम मैं कह सकता हूं सेकेंडरी oocyte रिलीज होती है, ठीक है, ओके। और जो स्पर्म के नंबर होते हैं, यानी microsporogenesis मेल वाले पार्ट से कंपेयर करें तो 200 से 300 मिलियन स्पर्म एक कोइटस में रिलीज हो जाते हैं, समझ पा रहे हो, 200 से 300 मिलियन स्पर्म, देखो कितने सारे स्पर्म बनते हैं। ऐसे ही माइक्रोस्पोर ढेरों बनते हैं, ढेरों, अनगिनत, मैं कह सकता हूं मिलियंस में बनते हैं एक एंथर के अंदर। जैसे कि मेल के अंदर, ह्यूमन मेल में 200 से 300 मिलियन स्पर्म एक कोइटस में बनते हैं, ठीक है, ओके, या एक कोइटस में रिलीज होते हैं। ऐसे ही एग या ओवम एक ही रिलीज होता है फीमेल के अंदर। तो ये वाली बात एक प्रकार से मैं कह सकता हूं मैच कर रही है, एनालॉजी, एनालॉग है प्लांट्स में और ह्यूमन में, ठीक है। तो गाइज ये था difference between microsporogenesis and megasporogenesis. अब आप अपनी सिंपल लैंग्वेज में एग्जाम में लिख सकते हैं। होप सो गाइज ये आपको समझ में आ गया है। गाइज ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन आपसे बोर्ड एग्जाम में जनरली 2 और 3 मार्क्स में पूछा जाएगा। केवल ये डिफरेंस microsporogenesis और megasporogenesis 3 मार्क्स में पूछा जाएगा। अगर आप ये 5 पॉइंट्स लिख के आते हैं तो आपको आसानी से 3 नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। अब जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर इस क्वेश्चन का बी और सी पार्ट हम अटेम्प्ट करेंगे। अब गाइस देखिए बी और सी पार्ट क्या है। देखो विच बी पार्ट क्या है, which type of cell division occurs during this process, यानी microsporogenesis और megasporogenesis के दौरान कौन से टाइप का सेल डिवीजन होता है। होप सो आप आंसर कर देंगे। हाँ, सी पार्ट क्या है, name the structures forms at the end of this events, ये भी आप बता सकते हैं। बताओ तो microsporogenesis में कौन सा डिवीजन होता है? Simple meiosis. Megasporogenesis में भी कौन सा डिवीजन होता है? Cell division, M E I O, meiosis. अब ये आप ध्यान रखिएगा, मियोसिस के दो पार्ट होते हैं, meiosis 1 and meiosis 2। Simple, इतना ही बहुत है। Simply in microsporogenesis and megasporogenesis meiosis type of cell division takes place. This is the answer, ठीक है। Then name the structure formed at the end of this event. Simply microsporogenesis के एंड में क्या बनेगा बताओ? माइक्रोस्पोर्स। क्या बनेंगे? माइक्रोस्पोर्स। Megasporogenesis के एंड में क्या बनेगा? Simple megaspores. बट इन्होंने एंड में ही बोल दिया है तो सिंपल प्रोसेस के एंड में ही बोला है, ठीक है, इतना चलेगा। आप आगे जाना चाहो तो कह सकते हैं further, this microspore will convert into pollen grains, okay, and this megaspores में से 3 will degenerate and 1 will functional. This functional megaspore will form what? मैं कहूंगा 1 functional megaspore. जो एक फंक्शनल मेगास्पोर होगा वो क्या करेगा, will form embryo sac. But ये बातें बताने की जरूरत है नहीं आपको, सिंपल आपका आंसर रहेगा microspores are formed at the end of microsporogenesis and megaspores are formed at the end of megasporogenesis via meiosis type of cell division. ठीक है, अब जनरली आपको कहीं पे अलग एक दो बुक्स में जहां आप पढ़ रहे हैं सॉल्यूशन, वहां आपको ये भी मिल सकता है स्पोरिक मियोसिस। अब देखिए ह्यूमन बीइंग के अंदर जो मियोसिस होता है, सेल डिवीजन होती है मियोसिस से, यानी कि जब हमारे अंदर स्पर्म एंड ओवम बनते हैं फीमेल, ह्यूमन फीमेल में, तो क्या होता है, सिंपली हम मियोसिस कह देते हैं। प्लांट्स में स्पोर बन रहे हैं, नाम के साथ स्पोर टर्म जुड़ रही है, तो simply sporic meiosis term use कर लेते हैं। ठीक है, तो आप कह सकते हैं this is what sporic meiosis type of cell division in both, and that's all guys. Question number 2 from NCERT, sexual reproduction in flowering plant. ठीक है, इससे पहले हम sexual reproduction in flowering plant का चैप्टर का बायोलॉजी से, +2 के बायोलॉजी से एनसीईआरटी का क्वेश्चन नंबर 1 अटेम्प्ट कर चुके हैं। ठीक है, तो गाइज ये सेकंड, सेकंड क्वेश्चन भी अटेम्प्ट हो गया। इसके बाद हम नेक्स्ट एनसीईआरटी की एक्सरसाइज के जो भी क्वेश्चंस हैं फर्दर हम कंप्लीट करें। ठीक है, जिनकी वीडियोस आपको चैनल पे मिल जाएगी और साथ ही साथ आप प्लेलिस्ट में भी देख सकते हैं sexual reproduction in flowering plant. और बायोलॉजी में किसी प्रकार की कोई क्वेरी आपकी हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। ठीक, अच्छे से पढ़िए, ऑल the best.